Hello and welcome guys, this is Manish and you watching my study Dost. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम raga का एक और मॉक टेस्ट करने वाले हैं, जो कि है raga का मॉक टेस्ट 6, जिसका वीडियो सॉल्यूशन मैं आज आपको देने वाला हूं। और इसका प्रैक्टिस आपने पहले कर लिया होगा, तो अगर आपको नहीं पता है कि आपको मॉक टेस्ट कहाँ से अटैम्प्ट करना होता है, तो इसका लिंक जो है मैं Telegram ग्रुप में शेयर करता हूँ, उसका लिंक आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन कर सकते हैं। और ये मॉक टेस्ट आपको एप्लीकेशन में भी अवेलेबल हो जाएंगे जैसे ही ये 6 से 10 तक कंप्लीट हो जाएंगे, तो वहाँ पे उस एप्लीकेशन का भी लिंक है, उसको भी आप डाउनलोड करके रख सकते हैं। उसमें पहले के और एक्स्ट्रा प्रैक्टिस सेट और मॉक टेस्ट के रूप में काफ़ी सारी चीज़ें अवेलेबल हैं, तो आप उस एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा खुद का ही एप्लीकेशन है my study dost के नाम से, आप सर्च करेंगे प्ले स्टोर पर तो भी मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया गया है। ठीक है, तो आज हम इसके बारे में बात करते हैं। तो होपफुली आपने अच्छे से अटैम्प्ट किया होगा, आप अपना स्कोर भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो ये है गाइस आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन सीरीज बेस्ड पे है, तो इसको देखिए कैसे करना है आपको। सबसे पहले आपको पता है कि सीरीज यहाँ पे आपको दी गई है 109, 74, 46, 25 और उसके बाद में 11, और आपको बोला गया है कि यहाँ पे अगला क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होता है कि अगर आपको लगे कि हाँ सीरीज़ में बहुत ज़्यादा एक तेज़ी से नहीं बढ़ रही है, तो आप इसका डिफरेंस चेक कर सकते हैं। ये सीरीज़ जो है उल्टे क्रम में दी गई है, 109, 74 आपने देखा, तो आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, यानी कि घटते क्रम में दी गई है, ज़्यादातर सीरीज़ बढ़ते क्रम में, तो आप इसे उल्टे साइड से यानी कि 11 की साइड से करके इसको ऐसे भी कर सकते हैं या ऐसे भी कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे मैं डिफरेंस यहाँ पे चेक करता हूँ तो इसका जो डिफरेंस आएगा नाइन माइनस फोर आपके पास में फाइव, टेन माइनस सेवन थ्री यानी कि थर्टी फाइव का आएगा। अगले में मैं डिफरेंस चेक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए फोर्टीन माइनस सिक्स यानी कि एट और सिक्स माइनस फोर यानी कि ये टू। ठीक है, तो यहाँ पे ये ट्वेंटी एट। तो अभी मेरे को सीरीज़ में कुछ भी समझ नहीं आया, लेकिन मैं अगला एक स्टेप और जब आगे बढ़ता हूँ तो इसमें डिफरेंस आएगा ट्वेंटी वन। अब मेरे को लगा कि ये सारे सात के मल्टीपल हैं, देखिए इक्कीस फिर सात बढ़ा इधर, या आप ऐसे कह सकते हैं कि माइनस सात हो रहा है इसमें भी या इसमें माइनस सात हो रहा है। फिर इसी प्रकार से जैसे मैं इसका डिफरेंस चेक करता हूँ तो यहाँ पे फोर्टीन है, फिर यहाँ पे भी माइनस सात हो रहा है, मतलब मेरे को ये समझ में आ रहा है कि सारा चीज़ ये माइनस सेवन का ही है। यहाँ पे माइनस सेवन होगा क्योंकि सात था, फिर उसके बाद में देखिए माइनस सेवन हो गया, माइनस सेवन है उनके बाद में यहाँ पे कितना आएगा चार। ठीक है, तो अब यहाँ पे आंसर चार हो जाएगा और यहाँ पे इसका भी आंसर जो है फोर्टीन माइनस सेवन सेवन हो जाएगा। तो इस तरह से सात सात का डिफरेंस यहाँ पे दो बार में अगर आप डिफरेंस चेक करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा और इसका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। अगला सवाल लेते हैं। सो देखिए ये है अगला सवाल, ये है आपका मिसिंग नंबर से, जिसमें आपको बताना है कि यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क दिया गया है इसके स्थान पे क्या आने वाला है।
ठीक है, तो इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए इसमें सबसे पहले आपको पैटर्न को समझना पड़ेगा। देखिए इसमें बहुत सारे पैटर्न बनते हैं, इसमें स्क्वायर क्यूब वाला भी पैटर्न हो सकता है। इसमें हो सकता है कि इस लाइन से राइट साइड में और लेफ्ट साइड में इसका योग जो है सभी का और इस साइड का सेम हो जाए, या इसमें हो सकता है कि दो दो के पेयर बना लें, उनके जो है योग में कुछ रिलेशन हो। तो इसको सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें जो आपका आंसर आने वाला है वो दो दो का पेयर बना के उसका योग करके आंसर आने वाला है। देखिए इसमें जो है आपको क्या करना है, इन दोनों को जोड़ना है। देखिए ये इन दोनों का योग कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 52। फिर जैसे इन दोनों का आप ऐड करेंगे तो देखिए ये हो जाएगा 53। फिर इन दोनों का जब आप ऐड करेंगे तो देखिए 3 और 4 ये 54 हो जाएगा। मतलब देखिए ये एक एक बढ़ता जा रहा है इन दो का पेयर का योग। फिर इसका जो है वो योग होना चाहिए 55। अब 36 इसमें से माइनस कर दीजिए 55 में से, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 19। तो यहाँ पे जो आंसर आना चाहिए वो हो जाएगा ऑप्शन डी 19। ठीक है, तो इस तरह से इस क्वेश्चन को आपको करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अब देखिए नेक्स्ट सवाल है आपके पास में, ये डायरेक्शन से रिलेटेड है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है कि एक आदमी है उत्तर पश्चिम यानी कि नॉर्थ वेस्ट साइड में जो है उसका जो है फेस है। ठीक है, फिर उसके बाद में वह बोलता है कि वह टर्न लेता है, सबसे पहले लेफ्ट टर्न लेता है, फिर राइट, फिर राइट, फिर लेफ्ट। ठीक है, तो मैं इसको लिख देता हूँ लेफ्ट फिर राइट, फिर उसके बाद में ये है राइट और ये राइट। ठीक है, फिर उसके बाद में ये लेफ्ट क्रमवार मुड़ता है, वह किस दिशा में मुड़ करके खड़ा हुआ है। तो हमें सिर्फ डायरेक्शन पूछा है ऐसे केसेस में, तो आप डायरेक्शन एक बार तो बना लेंगे। और इसमें जो है ये अगर टर्न कर रहा है कंटिन्यूसली लेफ्ट राइट, तो इसमें आपको जो है लेफ्ट से एक राइट को काट देना है, फिर एक लेफ्ट से एक राइट को काट देना है। ठीक है, अब ये बोल रहा है कि नॉर्थ ईस्ट में, तो ये नॉर्थ है, ये आपके पास में साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो ये नॉर्थ वेस्ट के अंदर जो है इसका फेस है। ठीक है, अब ये बोल रहा है कि अब आपके पास में देखिए बचा हुआ क्या राइट है, सिर्फ इसको एक राइट टर्न कराना है। ये जो डायरेक्शन है तो इस डायरेक्शन को आप यहाँ से भी नोट कर सकते हैं, ये इसी डायरेक्शन में होगा। ये डायरेक्शन है नॉर्थ ईस्ट, तो इसका जो आंसर हो जाएगा नॉर्थ ईस्ट। या आप जो ये पूरी डायरेक्शंस यहाँ पे नॉर्थ राइट लेफ्ट राइट जो दिए गए हैं सारे, इनको मूव भी करा सकते हैं। लेकिन इसमें पता है कि अगर कोई व्यक्ति है जैसे यहाँ पे खड़ा हुआ है, वो पहले बाएं, जैसे समझ लीजिए कि दाएं जाता है फिर बाएं आता है, तो वही चीज़ जो है रिपीट हो जाती है, तो उसके अंदर जो है आपका जो है डायरेक्शन चेंज नहीं होता। ठीक है, तो अब अगला जो है हम सवाल लेते हैं। अगला सवाल देखिए कॉमन सेंस का सवाल है, इसको कैसे करना है आपको। यहाँ पे बोला गया है कि what angle is made by the minute hand in 29 second. ठीक है, तो यहाँ पे मिनट की सुई के द्वारा 29 सेकंड में बनाया गया कोण क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे आपको पता है कि 60 मिनट का मतलब क्या होता है, 360 डिग्री। ठीक है, और 1 मिनट का मतलब ये आपको पता होगा, ये जो है आपको ऐसे निकालना नहीं है वहाँ पे, ये याद होना चाहिए ये चीज़। ठीक है, 6 डिग्री होता है, एक मिनट में 6 डिग्री का कोण बनाती है मिनट की सुई। ठीक है, तो ये चीज़ आपको पता है। अब आपको पूछा क्या है, 29 सेकेंड। 29 सेकेंड का मतलब क्या कह सकते हैं कि 30 सेकेंड के अंदर जो है आधा मिनट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे छः डिग्री बना रही है, तो यहाँ पे अगर ये थर्टी सेकेंड का क्वेश्चन होता तब तो हम सीधा बोल देते कि थ्री डिग्री जो है इसका आंसर हो जाएगा, लेकिन अगर उनतीस सेकेंड बना रहा है तो इसे जस्ट थोड़ा सा कम होगा। अब देखिए ये सत्रह डिग्री चालीस मिनट है, या आप इसे सत्रह सौ चालीस डिग्री का एंगल भी माने तो ये सत्रह सौ चालीस तो हो नहीं सकता, ठीक है। उनतीस डिग्री है ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि या तो क्या होगा तीन डिग्री से बहुत नज़दीक वाला ऑप्शन इसमें होगा, दो सौ साठ डिग्री ये भी नहीं हो सकता, तो दो पॉइंट नौ डिग्री वाला जो आंसर हो जाएगा। अगर आपको ये चीज़ पता थी एक मिनट में छः डिग्री का बनता है तो तीस सेकंड में कितना तीन डिग्री और उनतीस सेकंड में जस्ट उससे पास वाला ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। आप कैलकुलेट करके निकाल भी सकते हैं, लेकिन उसमें कैलकुलेशन में टाइम ख़राब करने से अच्छा है कि आप इसमें ऑप्शन देखें, ठीक है। ऑप्शन अगर ऐसे दो पॉइंट आठ, दो पॉइंट सात, दो पॉइंट छः इस तरह से भी होता तब भी आपको पता है कि तीस और उनतीस में बिल्कुल बारीक सा फ़र्क होता है, तो सबसे नज़दीक वाला ऑप्शन जो थर्टी के पास सेकंड के ऑप्शन के पास में यानी कि तीन डिग्री के पास हो वो आपको चूज़ करना था। बाकी इतने पास पास वाले ऑप्शन आपको बहुत कम केसेस में देखने को मिलते हैं। बाकी अगर आपका एक तरह से आप समझ लीजिए कि कोई ये हार्ड या डिफिकल्ट टाइप का सवाल नहीं था, ठीक है। हम नेक्स्ट देखते हैं। अगला सवाल आपके पास में क्या है कि if in a certain code L U T E is written as M U T E and F A T E is written as G A T E then the how will blue is written in the code, ठीक है। तो यहाँ पे ल्यूट म्यूट में लिखा गया है, फेट गीट में लिखा गया है, ब्लू को किस कोड में लिखा जाएगा ये आपसे पूछा गया है। सबसे पहले हमें कोडिंग को समझना होगा, फिर उसके बाद में इसका आंसर करना होगा। देखिए कोडिंग को समझने के लिए मैंने ऑप्शंस को गौर से देखा, तो जैसे मैंने ऑप्शंस को देखा तो देखिए पहला ऑप्शन है आपके पास में जैसे कि ये ल्यूट है, ठीक है। तो ल्यूट को क्या लिखा गया है, म्यूट, यानी कि पहला जो वर्ड है एल, एल कितने पे आता है थर्टीन सॉरी ट्वेल्व पे, एम कितने पे आता है थर्टीन, इनके प्लस वन किया गया है पहले को। बाकी देखिए यू टी ई इसको सेम रखा गया है। सेम अगर आप इसी चीज़ पे गौर करें जैसे एफ ए टी ई है, इसमें जो है अगला जो कोड है इसका जी ए टी, यानी कि एफ वाले वर्ड में सिक्स से सेवन किया गया है, ए टी ई सेम है। तो सेम आपको क्या करना है कि ब्लू में बी को सी कर देना है और एल यू ई यानी कि सी एल यू ई, जो कि आपको जो कि ये सी ऑप्शन ए ऑप्शन में दिया गया है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है। होपफुली आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं अगला सवाल। देखिए ये रैंकिंग से सवाल है, आपको क्या बोला गया है कि उनचालीस छात्रों की कक्षा में सुरेश अशोक से सात स्थान आगे हैं, इनके टोटल कैंडिडेट कितने हैं उस क्लास के अंदर, वो हैं थर्टी नाइन। ओके, देन अभी क्लास के अंदर सुरेश का पोजीशन दिया गया है, ठीक है, वो अशोक से सात स्थान आगे है, यानी कि ये अशोक सुरेश है, ये आगे है, ठीक है, अशोक से यहाँ पे सात स्थान, इसके इन दोनों के बीच में सात का गैप है, यानी कि सात स्टूडेंट हैं, ठीक है। यदि अशोक का स्थान अंत से सत्रहवां है, यानी कि लास्ट से ये अशोक जो है सेवनटीन्थ पोजीशन पे है, तो सुरेश की प्रारंभ की से स्थिति बताइए, यानी कि इसका फर्स्ट से इसका जो है कौन सा प्लेस होगा ये आपसे पूछा गया है। सिंपली देखो टोटल कितने हैं थर्टी नाइन, ठीक है, थर्टी नाइन में से ये जो आपके पास में अशोक तक का जो है वो कितना हो गया सेवनटीन, मतलब सेवनटीन को माइनस कर दीजिए। फिर उसके बाद में देखिए सेवनटीन के बाद में आपने देखा ये जो सेवन कैंडिडेट हैं ये भी जो है अशोक से आगे हैं लेकिन सुरेश से ये पीछे हैं, तो सेवन को मैं और माइनस कर देता हूँ, ठीक है। तो सत्रह और सात कितने हो गए, चौबीस, तो ठीक है चौबीस तो ये हो गए। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जो प्लेस है इसका, ये जो ऊपर से कैंडिडेट बचेंगे, ये इसमें सुरेश का पोजीशन जो है यहाँ पे प्लस वन करना पड़ेगा टोटल कैंडिडेट यहाँ पे घटाने के बाद में, क्योंकि इसमें जो है ये सुरेश भी इंक्लूड है। तो सुरेश का प्लेस पूछा है। जैसे आप एक बार कभी आप ऐसा करके देखिएगा कि अपने हाथ हाथ की अंगुलियों से जो है एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे गिन के देखिएगा, फिर वापस से उसको उल्टे से गिन के आएंगे, यानी कि जब मैं पीछे से काउंट कर रहा हूँ तो यहाँ पे जो है ये प्लस हो जाता है। मतलब जब आप सिक्स अंगुली पे आते हैं तो वहाँ पे जो है प्लेस अगर उल्टा गिन के आएंगे तो वो सेवन आता है। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे जो है आपको इसको माइनस करने के बाद में प्लस वन भी करना होगा। तो देखिए नाइन, ठीक है, नो सॉरी थर्टी नाइन में से ये चौबीस घटा दीजिए तो यहाँ पे कितना आ जाएगा पंद्रह, ठीक है, और इसमें प्लस वन कर दीजिए, इसका पोजीशन आ जाएगा सिक्सटीन यहाँ से स्टार्टिंग से, ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। So first option is correct answer. अब नेक्स्ट सवाल देखिए, नेक्स्ट आपके पास में क्या दिया गया है, ये आपके पास में देखिए वेन डायग्राम से सवाल है, इसमें आपको कुछ चीज़ें देगा, उनके हिसाब से आपको वेन डायग्राम को सोचना है। देखिए दी गई आकृति में आपको चुनाव करना है कि ये किससे संबंध दर्शाती है, जैसे नीली आंखों वाले, ठीक है, औरतें, डॉक्टर। तो यहाँ पे ब्लू आईज वाले आपको व्यक्ति बोला गया है, फिर उनमें जो है औरतें और डॉक्टर, इनको किस तरह से आप कोड करेंगे ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए सबसे पहले आप यहाँ पे ये समझिए कि पहले व्यक्ति मैंने बनाए जिनके ये व्यक्ति जो है मेल भी हो सकते हैं लेकिन फीमेल भी हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ इतना बोला गया नीली आंखों वाले, ब्लू आइड, ठीक है। यहाँ पे व्यक्ति भी नहीं बोलना, तो ऐसा बोला गया कि औरत है या फीमेल है या मेल है, कुछ भी नहीं बोला गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ये बना दिया ब्लू आइज वाले, ठीक है, ब्लू आई पी ई मैंने लिख दिया ब्लू आइड, ठीक है। अब उसके बाद में नेक्स्ट आपके पास में है औरत। तो देखिए ऐसा पता है आपको कि नीली आंखें वाली औरतें भी होंगी कुछ, ठीक है। आप इसको सेकंड को इस तरह से बनाएंगे, ठीक है, ये वुमेन हो गया। अब आपके पास में है डॉक्टर, ठीक है। अब डॉक्टर को कैसे बनाएं, अब देखिए ऐसा तो हो नहीं सकता कि सिर्फ डॉक्टर जो है नीली आंखों वाले ही होंगे, ना ऐसा हो सकता कि सिर्फ डॉक्टर जो है वुमेन ही होंगे, तो डॉक्टर जो है इनमें से भी मिक्स होगा, तो इस तरह से ये बनेगा। तो इसमें कुछ ऐसे पार्ट होंगे जिनके आंखें भी नीली होंगी और वो वुमेन भी होंगे और वो डॉक्टर भी होंगे, ठीक है। तो इस तरह से इसका जो है सही आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये तीनों एक दूसरे से रिलेट करते हैं तो इनों का मिक्स आपको बनाना है, डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सवाल देखिए आपके पास में ये किस तरह का सवाल है। ये एक बहुत ही अच्छा सवाल आप समझ लीजिए और इस तरह का सवाल आपसे बहुत बार पूछा जाता है। यहाँ पे दिया गया है, सबसे पहले आपको डायरेक्शंस पढ़ लेनी, लेकिन डायरेक्शन पढ़ने की जरूरत नहीं होती, आपको सिर्फ कुछ सिंबल दिए गए हैं, इनका जो है इनकी प्लस जो सिंबल है इसका मीनिंग होता है आपके पास में डिवाइड, और डिवाइड जो सिंबल है इसका मीनिंग होता है आपके पास में मल्टीप्लाई, और प्लस निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही होगा, ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। और यहाँ पे एक बार आप मल्टीप्लाई लिख लीजिएगा, क्योंकि सवाल में देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, प्लस का अर्थ है डिवाइड, डिवाइड का अर्थ है मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई का अर्थ है प्लस। तो निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही होगा, तो एक समीकरण यानी कि ये जो आपके पास इक्वेशन है ये आपको दिख रहे होंगे, इसको मैंने आपके लिए थोड़ा सा जूम कर दिया ताकि क्वेश्चन आप आसानी से पढ़ पाएँ। अब एक एक ऑप्शन को हम लेते हैं और इनको सोल्व करते हैं। तो देखिए दस, फिर उसके बाद में डिवाइड, डिवाइड का मीनिंग जो है मल्टीप्लाई है, दस गुणा पाँच, और प्लस, प्लस का जो मीनिंग है आपके पास में डिवाइड है, तो पाँच बटा चार इक्वल छः। तो देखिए दस पंजे पचास, पचास बटा चार छः कभी नहीं आएगा। फिर उसके बाद में देखिए दस माइनस है, तो माइनस का मीनिंग क्या है, देखिए यहाँ पे, तो माइनस का मीनिंग देखिए यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो आपको माइनस ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर, फिर उसके बाद देखिए प्लस है, प्लस का मीनिंग आपको पता है डिवाइड है, फिर इक्वल आना चाहिए सिक्स। देखिए इसको डिवाइड करेंगे पहले तो दस माइनस दो हो जाएगा, आठ आना चाहिए, लेकिन ये भी नहीं आ रहा, तो सेकंड ऑप्शन और फर्स्ट ऑप्शन नहीं है। फिर थर्ड ऑप्शन देखिए दस प्लस का अर्थ है डिवाइड, तो बटा दो, और माइनस को ऐसे कैसे रखना, तो पाँच माइनस पाँच जीरो हो जाएगा, ये भी नहीं हो सकता, थर्ड ऑप्शन भी गलत, ऑटोमेटिकली इसका आंसर डी ऑप्शन, लेकिन फिर भी चेक करने के लिए बता देता हूँ। दस प्लस का अर्थ है डिवाइड दो, फिर गुणा है, गुणा का अर्थ आपके पास में क्या है, प्लस है, प्लस वन, यानी कि दस बटा दो पाँच, पाँच प्लस वन छः, तो ये देखिए छः आंसर आ गया, तो डी ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। तो होपफुली आपने कर लिया होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ओके, सो नेक्स्ट सवाल आपके पास में ये है एनालॉजी से, जैसे इंडिया है, इंडिया रिलेटेड है न्यू दिल्ली से, इंडिया की कैपिटल क्या है, न्यू दिल्ली, तो पाकिस्तान की कैपिटल क्या होगी, ये आपको सिंपली पूछा गया। देखिए रावलपिंडी, पेशावर, लाहौर, इस्लामाबाद, तो आपको पता है इसकी कैपिटल क्या है, इस्लामाबाद, डी आंसर हो जाएगा। सिंपल सवाल से ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। ओड एंड आउट वाला सवाल है, इसमें आपको डिफरेंट बताना है कि इनमें से डिफरेंट कौन सा है। देखिए हीट है, इनकी उष्मा है, बल्ब, बल्ब का मतलब तो बल्ब ही होता है, उसके अलावा लाइट है, इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है, ये आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पे जो आपके पास में ऑप्शन हो रहे हैं सारे, इनको देखिए आराम से। तो सबसे डिफरेंट जो ऑप्शन है वो आपको बताना होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। कैसे? हीट, लाइट और इलेक्ट्रिसिटी, ये सारे जो है आप ऐसा कह सकते हैं कि एनर्जी का फॉर्म है, ठीक है। अब इलेक्ट्रिसिटी का भी आप पता है कि आपको एनर्जी के रूप में ही ये काम करती है, आपके ये जो उपकरण हैं उनको चलाने का काम करती है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी से जो है, जैसे फ़ैन को चला रहे हैं तो वो मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है। ये सारे जो है, जैसे लाइट है ये भी आपका जो है एक एनर्जी का रूप है, लेकिन बल्ब जो है एक उपकरण का नाम है, तो ये इसका डिफरेंट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपके पास में है, ये ब्लड रिलेशन से है, और ब्लड रिलेशन के लिए मैं हमेशा कहता हूँ फैमिली चार्ट बनाना सीख लो। एक बार फैमिली चार्ट बनाना सीख ले तो डेफिनेटली कोई भी कैसा भी किसी भी टाइप का आंसर हो, क्वेश्चन हो, उसका सवाल दे पाएंगे। सॉरी मैं क्या बोल रहा हूँ, किसी भी तरीके का सवाल हो उसका आंसर दे पाएंगे। तो उसमें देखिए फैमिली चार्ट कैसे बनाते हैं। सबसे पहले आप जो व्यक्ति जिसकी बात कर रहे हैं उससे ऊपर वाले जो उससे बड़े हैं उनको जनरेशन में दिखाना है, लेफ्ट राइट भाई बहन जो सेम जनरेशन में है, और छोटे जो बेटा बेटी हैं उनको नीचे दिखाना होता है। एक फ़ोटो की ओर, एक औरत की ओर, ठीक है, एक फ़ोटो में है, ऐसा लिखिए यहाँ पे, फ़ोटो में औरत की ओर संकेत करते हुए एक आदमी कहता है कि वह उसकी पत्नी, जैसे ये पर्सन जो अननोन पर्सन है हमारे लिए वो कह रहा है, तो अननोन पर्सन मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, वो कह रहा है कि उसकी पत्नी की सास, जैसे इसकी वाइफ होगी तो वो वाइफ सेम जनरेशन की होगी, वाइफ की सास, अब सास होगी तो मतलब इसकी माँ होगी, तो जैसे मैं इसकी सास दिखा देता हूँ, ठीक है, ये इसकी सास है, ठीक है, सास की इकलौती पुत्री है, ठीक है, तो इसकी पुत्री होगी, तो यानी कि इस पर्सन की जो अननोन पर्सन है इसकी सिस्टर होगी और इसकी ननद होगी, ठीक है, तो ये इसकी जो है आप ऐसे कह सकते हैं इसकी ननद है या इसकी पुत्री बोल दीजिए, जो सास है उसकी पुत्री है। औरत का आदमी से संबंध बताएं, ठीक है। तो सिंपली ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो इस औरत का यानी कि जो पुत्री है इसका संबंध क्या होगा, ये अननोन पर्सन से, तो अननोन पर्सन की बहन होगी, या सिंपली आपको बनाते बनाते ही क्लियर हो जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, सौभाग्य के सवाल देखिए, ये जो आपके सवाल होंगे ये इनका डायरेक्शन दिया गया है, तो ये आप पढ़ सकते हैं। डायरेक्शन में आपको पता है कि ये क्वेश्चन फिगर होगा आपके पास में और एक होगा आंसर फिगर। आंसर फिगर इसमें आपको क्वेश्चन फिगर के अंदर पैटर्न को समझना होता है और ये ग्यारह से सॉरी बारह से पंद्रह सवाल अगले चार सवालों के लिए डायरेक्शन सेम रहने वाला है। और उन पैटर्न को समझने के बाद में आपको अगले जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से उन पैटर्न को समझना होता है, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल हम देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, चार ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। सबसे पहले जैसे ही मैं यहाँ पे आता हूँ मेरे को एक एरो दिखाई देता है और अगली आकृति में मैं देखता हूँ कि यहाँ पे एरो नहीं है, मतलब ये सलाह यहाँ पे अगली आकृति में ये इसकी जगह पे एक नई आकृति आती है, ठीक है। उसके अलावा ये जो आकृति यहाँ पे है, ये जो एस आकृति है, ये अगली आकृति में जाकर के जस्ट इसके अपोजिट जाकर के इसका मिरर इमेज बनता है, मिरर इमेज नहीं सॉरी वाटर इमेज बनता है, क्योंकि वाटर इमेज और मिरर इमेज में इस आकृति में तो पता नहीं चल पा रहा है, लेकिन अगर मैं इस आकृति की बात करूँ जो यहाँ से यहाँ बन रही है तो देखिए सेम ऐसी आकृति जो है इसके नीचे बन रही है, तो मतलब ये अब जैसे इस आकृति को आप चेक कर सकते हैं, सेम ये आकृति जो है इस तरह से बन रही है, ये इसका मतलब वाटर इमेज बन रही है। तो सेम अगली आकृति जैसे ये जेड है, जेड से अगली आकृति जो है हमें मिरर इमेज इसमें बनाना है। तो देखिए ये जो जेड दिख रहा है इसमें तो ये सेम बन रहा है तो ये नहीं होगा। ऐसी आकृति जिसमें भी है यहाँ पे ये मिरर इमेज इसका नहीं है। और दूसरी बात यहाँ पे जो है इसके सॉरी जो यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें देखिए कोई भी अलग आ रहा है ऑप्शन, सेम नहीं आ रहा है, तो एस जो है सबसे पहले आ चुका है तो एस नहीं आ सकता, तो ये ऑप्शन डिलीट हो गया। अब हमें दो ऑप्शन ये बचे हैं और एक ऑप्शन ये है, ठीक है। तो इनमें से हमें चेक करना है। अब अगर मैं देखें तो सबसे पहले तो हम ये जो जेड है इसका मैं वाटर इमेज बनाता हूँ। ये थोड़ा सा तिरछा है, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये तभी समझ आएगा आपको। जैसे यहाँ पे आप देखिए इस तरह से बना हुआ है। अब इसका जो है मैं क्या बनाऊंगा, वाटर इमेज। तो सेम जैसे ये यहाँ पे है ये इस तरह से रहेगा, ठीक है। फिर उसके बाद में ये ऐसे रहेगा और ये ऐसे रहेगा। ये अभी भी मेरे से सेम नहीं बना है, लेकिन ये इस तरह से बनेगा। सिंपली अगर मैं कहना चाहूँ तो ये इस तरह से, इस तरह से बनेगा। तो ये जेड, अब देखिए ये जेड, देखिए ये जेड उल्टा है तो ये भी नहीं हो सकता। सेम उसके बाद में देखिए ये जेड है, ये ऊपर की तरफ हो रखा है तो ये भी नहीं हो सकता। अब आपके पास में एक ही ऑप्शन बच जाता है जो कि है ये। अब देखिए ये भी सेम था लेकिन इसमें ये पहले रिपीट हो गया, तो ये ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। सी, सॉरी सी नहीं, ये जो थर्ड में दिया गया first second third, third option में देखिए ये आंसर है इसका। ठीक है, तो होपफुली आपको समझ आया होगा। पैटर्न जैसे जैसे समझेंगे तो आपको ये समझ आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट सवाल आप देखिए। नेक्स्ट सवाल अगर आप समझना चाहें तो सिर्फ दो सेकंड का है और नहीं समझ में आए तो बिल्कुल भी नहीं होगा आपसे। तो देखिए डायरेक्शन आप सभी को पता है सेम वही है, क्वेश्चन फिगर और यहाँ पे आपके पास में आंसर फिगर को देखना है। अब इसका पैटर्न समझिए। ये एक चौकर आकृति है, इससे मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। ये आकृति मैं जैसे ही अगली में देखता हूँ तो ये मतलब इस तरफ से मूव करता है। सबसे पहले यहाँ पे मिला मुझे, फिर उसके बाद देखिए ये नीचे मूव करके यहाँ पे पहुँच गया। अब यहाँ से मूव करके ये यहाँ पे पहुँच गया, देखिए, ठीक है। अब यहाँ से कहाँ पे मूव कर रहा है, इस तरह पे, ठीक है, यहाँ पे पहुँच गया। अब अगली आकृति में ये मूव करके यहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक है। कैसे पता चला इस चीज़ का, सबसे पहले देखिए यहाँ पे पहुँच गया, फिर उसके बाद में देखिए ये नीचे आया, ठीक है, और नीचे आने के बाद में, सॉरी एक मिनट, ये यहाँ से यहाँ पे पहुँचा, फिर उसके बाद में यहाँ पे आया, फिर उसके बाद में यहाँ पे आया, इस तरह से ये घूम रहा है। मैं इस चीज़ को थोड़ा सा हटा देता हूँ यहाँ से, ताकि आपको एकदम क्लियर हो जाए कि ये पैटर्न किस तरह से चल रहा है। यानी कि ये जो पैटर्न है ये इस तरह से घुमा रहा है हमें, इस तरह से, इस तरह से जाके, फिर उसके बाद इस तरह से जाके, और फिर इस तरह से जाके, फिर इस तरह से। तो ये पैटर्न बन रहा है। कोई भी आकृति का आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। जैसे मैं इस टायर इसको आकृति को चेक करना चाहूँ, सबसे पहले ये जो आकृति है देखिए यहाँ पे जाएगी, ठीक है, ये यहाँ पे पहुँच गई। फिर उसके बाद देखिए ये आकृति यहाँ पे आएगी इस तरह से, ठीक है। तो ये आकृति आप देखेंगे कि अगले आवर में ये यहाँ पे पहुँच गई है, ठीक है, यहाँ पे आ गई। फिर उसके बाद ये आकृति यहाँ पे जाएगी, ये यहाँ पे पहुँच गई, और उससे जो नेक्स्ट आकृति आएगी उसमें ये बीच में आएगी यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे बीच में भी अगले ऑप्शन में दे रखा है, क्योंकि यहाँ से अगली में बीच में आएगी, तो तीन ऑप्शन दे रखा है, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली ये है कि सेम ये जो आकृति है, पहले वाली जो आकृति है, ये अगली आकृति में वहीं पे पहुँच गई जहाँ पे ये पहली आकृति में थी, लास्ट आकृति के बाद में, ठीक है। मतलब मैं अभी आपको एकदम क्लियर कर देता हूँ जो चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ। मेरा कहने का मतलब ये है कि ये पहली आकृति ही इसकी अगली आकृति यानी कि छठी आकृति बनने वाली है सेम। मैं इस पहले की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ इसकी, यानी कि अगली जो छठी आकृति बनेगी यहाँ पे ये, ये पांचवी आकृति, इससे आगे जो हमें बनानी वो सेम इसकी जैसी होगी। क्यों? क्योंकि चौकोर से हम चले थे और उसके बाद में हम ऐसे जाके फिर ऐसे जाके यहाँ पे पहुँच गए थे यहाँ पे, और सेम इसी चीज़ को अगर आप फॉलो करें तो जैसे कोई भी ऑप्शन के साथ फॉलो कर सकते हैं। कोई भी आकृति आप पहले से उठाइए, जैसे मैं उठा रहा हूँ, इस वाले को, जैसे मैं इस ट्रायंगल को उठा रहा हूँ, ट्रायंगल से देखिए आपको पता है कि डायरेक्ट यहाँ पे आएगा, फिर ये ट्रायंगल देखिए यहाँ पहुँच गया। अब पता है आपको कि अगली बार यहाँ पे जाएगा तो यहाँ पे पहुँच गया। फिर आपको पता है कि ये अगली बार बीच में जाएगा, बीच में पहुँच गया। फिर अगली बार आपको पता है कि यहाँ पे पहुँचेगा तो अगली बार आप देख सकते हैं यहाँ पे पहुँच गया, ठीक है। और उससे अगली में अगर आप बात करें तो फिर ये वापस यहाँ पे चला जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इससे अगली आकृति में ये ट्रायंगल यहाँ पे आना चाहिए, यहाँ पे ट्रायंगल है, ठीक है, इसमें भी ट्रायंगल है, लेकिन हमें सिर्फ ये समझना था कि पैटर्न फॉलो हो रहा है या नहीं। तो पैटर्न समझ में आ गया। अब आपको सेम यही आकृति जो पूरा ये आकृति बन रहा है, जिस अभी आकृति में सेम वही आप इसका आंसर होगा, और ये आकृति सेकंड में बन रहा है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया होगा कि ये आकृति जो है पूरा रिपीट हो चुका है। तो देख सकते हैं इसका जो आंसर है ये हो जाएगा इसका सेकेंड ऑप्शन, जो सेकंड केस में दिया गया बी में, तो इसका सही जवाब है, ठीक है। तो एक नया पैटर्न मैंने आपको समझाने की कोशिश की, होपफुली आप इसे समझ पाए होंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट सवाल। अगला सवाल देखिए, ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है और एक बहुत ही अच्छा पैटर्न इसमें भी आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले तो आप क्वेश्चन फिगर देख लीजिए और उसके बाद में आंसर फिगर आपको ढूंढना है। क्वेश्चन फिगर में देखते हैं हम, तो यहाँ पे एक प्लस वाली आकृति है। अगले सवाल में ये प्लस वाली आकृति यहाँ पे पहुँच जाती है, तब यहाँ से ये पैटर्न स्टार्ट हुआ और यहाँ पे मूव हुआ। अगली बार जब मैं देखता हूँ कि ये जो माइनस वाला चिन्ह है ये जस्ट इसके पीछे चला जाता है, यानी कि ये पीछे की साइड में जुड़ता जाता है। जैसे अगर मान लीजिए ये सीरीज जो है इस तरह से चल रही है तो ये इसके पीछे पीछे जुड़ते जाते हैं, मतलब ये सिर्फ घूम रहे हैं और कुछ नहीं हो रहा है। ये माइनस आकृति यहाँ पे आ गई और बाकी सेम यहाँ तक का सेम रहा। फिर अगली बार में ये ट्रायंगल जो है ऊपर जाएगा इस माइनस के और यहाँ पे पहुँच गए, बाकी ये सारा सेम रहा। फिर उसके बाद में ट्रायंगल के बाद में इस, इसकी बारी है स्क्वायर की, तो ये स्क्वायर ये ट्रायंगल की जस्ट पीछे यहाँ पे चिपका और बाकी यहाँ तक का ये पूरा सेम रहा है ऐसे कैसे। तो सेम प्रोसीजर यहाँ पे आपको करना है कि ये जो शेडेड आपके पास में सर्कल है इसको आप यहाँ पे चिपकाओ और बाकी जो है इसको यहाँ से हटाने के बाद में जो आकृति ऊपर ये ऐसे बच गई, तो इसको मैं हाईलाइट करता हूँ एक बार, ये आकृति जो आपके पास में बच गई यही इसका आंसर हो जाएगा। और ये आप आंसर देख पा रहे होंगे कि इसमें जैसे एक तो यहाँ से ये रहा आंसर, ठीक है, ये पूरा का पूरा आंसर आपको जो है दिख रहा होगा, जो कि मैंने आपको दिखा दिया फोर्थ आकृति में हाईलाइट करके भी। तो ये इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, तो फोर्थ है तो मतलब इसका आंसर ये हो जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट सवाल लेते हैं अभी। नेक्स्ट सवाल भी अच्छा सवाल है, सेम इसी तरीके का। आप सोच रहे होंगे कितने सवाल क्यों आ रहे हैं सेम टाइप के, तो आपको बता देता हूँ कि चार सवाल आपके जो है नॉन वर्बल Reasoning के पूछे जाएंगे और सेम फिगर बेस्ड सीरीज पे पूछे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आप इस पैटर्न को समझते हैं। मैं आकृति को थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको क्लियरली दिखे। ओके, सो मैक्सिमम जूम पे मैंने अभी इसको कर दिया है। अब इसको समझाने के लिए थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप इस आकृति को देखिए। आकृति जो है दोनों की दोनों इस तरह की एक आकृति बनी हुई है जिसमें इस तरह से बनाया गया है और इसमें ये दो लाइनें भी खींची गई हैं, ठीक है। उसमें एक पार्ट को शेडेड किया गया है, जैसे इस आकृति की मैं बात कर रहा हूँ, इस आकृति को मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, तो ये जो पार्ट है इसमें ये वाला ये शेडेड किया गया है।
ठीक है। अब ये शेडेड करने के बाद में इसको क्या किया गया, मूव किया गया, यानी कि अगली पहली बार ये यहाँ पे पहुँचा, देख सकते हैं यहाँ पे आ गया, फिर उसके बाद में अगली बार ये यहाँ पे पहुँच गया, फिर यहाँ पे पहुँच गया, फिर ये यहाँ पे पहुँच गया। तो इस तरह से पहुँच गया, मतलब पहली पोजीशन में ही ये सेम पहुँच गया है। तो यहाँ पे पहुँच गया, लेकिन इसमें जो शेडेड पार्ट है ये भी मूव कर रहा है। शेडेड पार्ट सबसे पहले जैसे कि अभी इस आकृति में है यहाँ पे था, फिर इसके बाद में ये जो है एक आकृति मूव करके जैसे सेकंड में यहाँ पे आया, थर्ड में यहाँ पे आया, फोर्थ टाइम पे यहाँ पे आया। तो देखिए फर्स्ट टाइम मूव किया मतलब यहाँ पे, सेकंड टाइम जो है, एक मिनट इसको हाईलाइट करता हूँ, सेकंड टाइम यहाँ आया था, थर्ड यहाँ था, फोर्थ यहाँ था, अब फिफ्थ आएगा, फोर्थ अब फिफ्थ। तो फिफ्थ पोजीशन पे जो ये मूव करेगा। सो देखिए इसमें अगर हम देखें तो एक एक बार मूवमेंट नहीं हो रहा है। एक बार मैं आपको फिर से समझाता हूँ इसको, क्योंकि जैसे मैंने इसको गौर करके अभी देखा तो ये, ये पहली बार में एक बार मूव हुआ, तो यहाँ पे पहली बार मूव होने के बाद में ये यहाँ पे पहुँच गया, मतलब सेकंड पोजीशन तक यहाँ तक ठीक है। फिर उसके बाद में इस थर्ड टाइम में जो है ये एक छोड़ के मूव हुआ है, यहाँ पे नहीं है, थर्ड यहाँ पे है, ठीक है। फोर्थ टाइम में क्या हुआ कि ये दो छोड़ के फिर यहाँ पे ये मूव हुआ है फोर्थ में, ठीक है। इसमें फिर से थोड़ा सा चेंज करना चाहूँगा क्योंकि ये आकृति इसी तरह की है, दिखाई बहुत कम दे रहा है, तो इसमें आपको भी मैं क्लियर करने के लिए अलग से आकृति बना रहा हूँ। तो देखिए फिर से मैं आपको इसको पूरा क्लियर कर देता हूँ। फर्स्ट टाइम पे जो है आकृति में जैसे जब बनी हुई थी तब ये आकृति में यहाँ पे फर्स्ट आकृति थी। फिर सेकंड टाइम में क्या हुआ कि ये एक बार मूव हुआ, फिर थर्ड आकृति में क्या हुआ एक छोड़ करके फिर यहाँ पे मूव हुआ। फोर्थ टाइम पे क्या हुआ कि फोर्थ टाइम पे जस्ट इसके अगला ही यहाँ पे फोर्थ बन गया, ये फोर्थ है। फिफ्थ में क्या हुआ कि इसको छोड़ के यहाँ पे मूव हुआ, तो मतलब अब हमें फिफ्थ आकृति बनानी है तो फिफ्थ आकृति में ये यहाँ पे रहेगा, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखें इस वाली आकृति में तो इसमें ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सो गाइस माफ़ी चाहता हूँ थोड़ा सा इस पैटर्न को मैं क्लियर करने के लिए इसको पूरा ही मैं दोबारा से समझा रहा हूँ, क्योंकि ये पैटर्न अभी तक आपके क्लियर नहीं हुआ होगा और पैटर्न में थोड़ा सा ये शेडेड जो एरिया है ये मिक्स हो रहा है दोनों ही आकृतियों में, इसलिए गलतियाँ हो रही हैं। तो लेस मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको, ठीक है। तो इस तरह की ये आकृति है आपके लिए, ठीक है। तो इसमें जो शेडेड पार्ट है सबसे पहले वाला, मैं पहले इस आकृति को बना रहा हूँ यहाँ पे जूम करके, तो ये वाला शेडेड पार्ट है फर्स्ट पोजीशन पे, ठीक है। सेकेंड टाइम जब ये मूव हुआ है तो सेकेंड टाइम में मतलब कोई भी चेंजेस नहीं है, सेकंड यहाँ पे था। थर्ड में क्या हुआ कि इसको छोड़ करके ये यहाँ पे मूव हुआ है। फोर्थ में क्या हुआ कि दो को छोड़ करके ये यहाँ पे मूव हुआ है। अब फिफ्थ में क्या हो रहा है, ठीक है, सबसे पहले देखिए यहाँ ये आकृति बनी, फिर उसके बाद में ये आकृति बनी, यहाँ पे मूव हुआ तो फिर उसके बाद में देखिए ये आकृति यहाँ पे बन गई है और इस आकृति में आप देखिए यहाँ पे पहुँच गया है ये, तो ये हम फोर्थ पे हैं, तो चार तक हम पहुँच गए। अब अगली आकृति अगली बार जब ये होगा तो देखिए एक दो और तीन छोड़ के यहाँ पे पहुँच जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ तक हम पूरा क्लियर कर चुके हैं। अब इससे आगे जब हमें बनाना होगा तो चार तीन तक हम छोड़ चुके हैं, अब चार छोड़ के अगली आकृति आएगी, एक दो तीन और चार छोड़ करके ये वाली आकृति जो है शेडेड मिलेगी हमें, तो ये क्लियर हो गया होगा आपके। तो इसमें जो है आपके पास ये शेडेड है, फिर उसके अलावा इसमें भी ये शेडेड है, इसमें भी ये शेडेड है, तो इन दो में शेडेड नहीं है, तो ये ऑप्शन एलिमिनेट हो गए हैं। अब अगला जो ऑप्शन एलिमिनेट होगा वो हमारा इस आकृति से होगा, ये भी सेम इसी तरह की आकृति है, इसको मैं बनाता हूँ एक बार।
ओके, सो मैंने ये आकृति बना दी है और फर्स्ट आकृति में आप देख सकते हैं ये वाला पार्ट शेडेड है, ठीक है, लेकिन इसमें मूव जो है उल्टे तरीके से हो रहा है। पहले वाले में केस में क्या हो रहा है कि जस्ट इसके जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये ऊपर जा रहा है इस तरह से, ये देखिए, तो ये वाला जो पार्ट है इससे जस्ट अगला ही ये फर्स्ट ये पोजीशन में ये शेडेड है, ठीक है। तो मैं इसको फर्स्ट मान रहा हूँ इस बार, कौन से वाले को, इस वाले को। फिर जैसे सेकंड आकृति में मैं गया, देखिए एक को छोड़ करके ये अगली वाले में मूव हो गया है, ठीक है, यानी कि इसको छोड़ करके ये यहाँ पे पहुँच गया। फिर उसके बाद में थर्ड पे देखिए दो को छोड़ के यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, ये थर्ड हो गया। फिर उसके बाद फोर्थ में क्या होगा कि एक दो तीन छोड़ करके यहाँ पे फोर्थ में पहुँच जाएगा। यहाँ तक हम आ गए हैं, देखिए यहाँ पे ये वाला साइडेड है। अब अगली में क्या होगा, चार को छोड़ करके पाँचवीं में, ठीक है, तो एक दो, फिर उसके बाद में देखिए तीन, फिर चार छोड़ के ये पाँचवीं, ये वाली आकृति, तो इसमें शेडेड हो जाएगा। तो इसमें शेडेड एक तो इसमें है, फिर उसमें अगर मैं देखना चाहूँ तो और कोई आकृति जैसे इसमें तो ये ये वाला है, ये भी गलत हो जाएगा, और बस एक ही ऑप्शन बचा है आपके पास में, फर्स्ट ऑप्शन ये वाला, तो ये ऑप्शन है आपके पास में फर्स्ट, इससे एक आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। होपफुली आपको समझ में आएगा। इसको थोड़ा टाइम मेरे को भी लगा क्योंकि इसमें आकृति थोड़ा मिक्स हो रही थी, और ये आपको भी एक पैटर्न समझ में आएगा कि ये दोनों आकृतियाँ मूव कर रही हैं और ये जो है एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रही है, और इसमें मूव होने के साथ साथ में ये जो शेडेड एरिया है ये भी मूव हो रहा है, और शेडेड एरिया पहले एक मतलब जस्ट उससे अगली वाली आकृति पे, फिर उसके बाद में दो छोड़कर एक छोड़ करके, फिर दो छोड़ करके, फिर तीन छोड़ करके, फिर चार छोड़ करके, इस तरह से ये चल रहा है। तो होपफुली ये क्लियर हो गया होगा अभी। अब नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं। सो अब हमारा नेक्स्ट पार्ट जो कि है मैथमेटिक्स सेक्शन, ये अभी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल हमारा है जो कि एवरेज से रिलेटेड है। तो यहाँ पे बोला गया है कि कक्षा दस के वर्ग ए के जो छात्र हैं, यानी कि ए वर्ग के बत्तीस छात्र हैं, और इनका जो औसत है वो दिया गया है सिक्सटी, ठीक है। तो उसके अलावा वर्ग बी के चालीस छात्र हैं, तो बी के चालीस छात्र हैं, इनका औसत जो दिया गया है हमें तैंतीस दिया गया है। तो दोनों कक्षाओं का औसत कितना होगा ये आपसे पूछा गया है, ठीक है। देखिए दोनों का औसत निकालना है हमें, तो इनका और इनको जोड़ लीजिए, यानी कि ये कितना हो जाएगा हमारे पास में सेवेंटी टू। अब सेवेंटी टू का मुझे औसत ज्ञात करना है यहाँ पे कि एवरेज कितना होगा, ठीक है। ये एवरेज यहाँ पे फिक्स नहीं किया गया है, ये किसी का भी हो सकता है। जैसे कि वेट का एवरेज मान लीजिए कि बत्तीस छात्रों का एवरेज वेट यहाँ पे साठ है और इनका जो है तैंतीस है। वैसे ये मार्क्स का माने तो ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि हाँ वैसे ये मार्क्स का ही है, देखिए इंग्लिश में लिखा गया है, ठीक है। तो इसमें देखिए आपको करना क्या है कि कोई भी एक संख्या जिसमें जो एवरेज दिया गया है इनको आप एवरेज मान लीजिए सभी का, जैसे मैं साठ को जो है सभी का एवरेज मान लेता हूँ। तो अब इसको आप कंपेयर करेंगे इससे तो इसका जो है कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा क्योंकि ये जीरो है, साठ का साठ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये ओवरऑल एवरेज पे जीरो इफेक्ट डालेगा, लेकिन इफेक्ट ये डालेगा क्योंकि इन दोनों के बीच में डिफरेंस है। कितना डिफरेंस है देखिए, ये माइनस है कितना ट्वेंटी सेवन, क्योंकि ये थर्टी थ्री है, सत्ताईस माइनस में है, कितने पे माइनस पे चालीस पे, तो यानी कि माइनस सत्ताईस गुणा चालीस, ये जो संख्या हमारे पास आई है, ये जो आपके पास में ये डिफरेंस है, ठीक है।
ये डिफरेंस हमारा जो है ओवरऑल 72 पे इफेक्ट डालेगा, तो यहाँ पे अपॉन 72 कर दीजिए। तो यहाँ पे बस इसका आंसर जो है जो भी आए उसको माइनस कर दीजिए। ओवरऑल जो हमने 60 एवरेज माना था, अब 60 एवरेज तो हो नहीं सकता क्योंकि इनका जो एवरेज है वो 33 है, तो इन दोनों के बीच में ही एवरेज जो है लाइक करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको काट लीजिए। मैंने गुणा इसलिए नहीं किया क्योंकि ये काटने पे संख्या भी तो कट जाएगी इसका, तो इसको देखिए 72 ये 9 से कट जाएगा, नौ तीन सत्ताईस, नौ अंटा बहत्तर, आठ से आठ पंजे चालीस, लेकिन ये संख्या माइनस किया, माइनस इसलिए क्योंकि ये जो है तैंतीस चार साठ से कम है, तो माइनस इसलिए लगा लिया करो ताकि आपको पता रहे कि ओवरऑल एवरेज में से आपको घटाना है या जोड़ना है। तो माइनस पंद्रह, तो यहाँ पे पंद्रह आ गया तो पंद्रह को घटा दीजिए, यहाँ पे फोर्टी फाइव इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। दोनों कक्षाओं का जो औसत आपके पास में अंक आएंगे वो फोर्टी फाइव आएंगे। फोर्टी फाइव भी दो ऑप्शन में दिया गया है, तो ये थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक है, तो अब मैं बी ऑप्शन को जैसे सही मान रहा हूँ, लेकिन अगर आपने डी भी टिक किया तो भी आपका आंसर सही है, लेकिन इसको मैं चेंज कर दूंगा, जैसे इसको फोर्टी सिक्स भी है तो फोर्टी एट कर देते हैं इसको, तो ये ऑप्शन कोई थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो सवाल है ये है L C M H C F का। तो देखिए दो संख्याओं का मैस है, ठीक है, मैस है यानी कि H C F, H C F और ये कितना है और एल सी एम क्रमशः आठ तथा अड़तालीस है, ठीक है। तो एक संख्या यहाँ पे नंबर वन दिया गया है वो आपके पास ट्वेंटी फोर है, नंबर टू आपसे पूछा गया है कि क्या होगा। देखिए आपको पता है एक फॉर्मूला होता है क्या, H C F into L C M equal होता है number one into number two, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सेम वही चीज़ कर देना है, H C F into L C M equal हो रहा है आपके पास number one into number two, ठीक है। इस क्वेश्चन मार्क की जगह पे आपको आंसर मिल जाएगा। तो देखिए चौबीस से सीधा काट लीजिए, चौबीस गुना दो अड़तालीस, आपके पास में संख्या कितनी आएगी आठ गुना दो सोलह। तो ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे जो नंबर टू निकालना था इसका आंसर हो जाएगा सोलह, ठीक है। सिंपली आपने सवाल का आंसर दे दिया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, अब नेक्स्ट सवाल देखिए। नेक्स्ट आपके पास में क्या बोला गया है कि यदि ए का अस्सी परसेंट, अब साथ साथ लिखते चलिए, ए का अस्सी परसेंट कितना हो जाएगा चार बटा पाँच, बीस चौक अस्सी, बीस पच्चीस सौ बीस से कट गया, ये बराबर है बी का फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट मतलब एक बटा दो, और बी बराबर है ए का एक्स परसेंट, यानी कि बी बराबर है ए का एक्स परसेंट। अब एक्स परसेंट कैसे लिखेंगे, एक्स बटा हंड्रेड, तो यहाँ पे एक्स का मान पूछा गया है। तो देखिए यहाँ से कैसे निकालेंगे इसको, ये हो जाएगा ए बाई बी इक्वल कितना हो जाएगा, देखिए ये इसको आप अगर लिखना चाहें तो पाँच बटा आठ, इसको इस अब इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो ये इस तरह से हो जाएगा, मतलब ए का मान पाँच है, बी का मान आठ है। तो यहाँ पे आपको पूछा है कि बी जो है वो ए का कितना परसेंट है, तो बी आप देखिए ये बी है, बी कितना है आठ, आठ ए का, ए कितना है पाँच, पाँच का कितना परसेंट है तो इंटू हंड्रेड कर दीजिए। या आप इनका मान यहाँ पे डायरेक्ट भी रख सकते हैं, जैसे बी कितना है आठ है, ए कितना है पाँच है, ठीक है। तो सिंपली वही इक्वेशन आपके पास में बन जाएगी आठ बटा पाँच और गुणा में सौ, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब इसे सोल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपके पास में बीस पंजे सौ और आठ दूनी सोलह, यानी कि एक सौ साठ परसेंट है ये। अब देखिए जाहिर सी बात है कि एक सौ साठ परसेंट कैसे है कि ये इससे अधिक है, ठीक है, तो ये अधिक है तो ये इसका आंसर भी जो है सौ से अधिक आएगा, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। तो होपफुली आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपके पास में है कि छत्तीस किताबों की लागत मूल्य, यानी कि छत्तीस का कॉस्ट प्राइस जो है तीस किताबों के, यानी कि तीस का विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो प्रॉफिट परसेंटेज पूछा है। मैंने हमेशा आपको ये चीज़ जब भी प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ाई है ये समझाई है कि हमेशा प्रॉफिट और लॉस जो ज्ञात किया जाता है वो सीपी पे यानी कि कॉस्ट प्राइस पे ज्ञात किया जाता है, लेकिन डिस्काउंट अगर आपको देना हो तो आप मार्क प्राइस पे देंगे। सबसे पहले आप सीपी अपॉन एसपी निकाल लीजिए। ये कैसे निकालेंगे, ये देखिए सिंपली तीस बटा छत्तीस, इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा छः पंजे तीस और छः छंग छत्तीस, यानी कि यहाँ पे आपके पास सीपी का मान पाँच है, एसपी मान छः है। प्रॉफिट परसेंटेज आपको पूछा है, प्रॉफिट कैसे निकालते हैं, सीपी एसपी का अगर आपके पास में मान दिया गया हो पाँच और छः तो प्रॉफिट कितना होता है, प्रॉफिट आपको पता है SP minus CP upon CP into hundred होता है। तो यहाँ पे देखिए एसपी कितना है छः, छः माइनस पाँच यानी कि एक बटा एस पी, सी पी कितना है आपके पास में पाँच इंटू हंड्रेड। वैसे आपको सिंपली पता होगा कि एक बटा पाँच का फ्रैक्शन कितना होता है ट्वेंटी परसेंट, लेकिन पाँच से सौ को काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। ओके, नेक्स्ट सवाल आपके पास में है कि ए रेशियो बी इक्वल है seven ratio nine and B ratio C equal है फाइव रेशियो सेवन, देन आपके पास में A ratio C equal what, ये आपसे पूछा है। तो जब भी आपको तीन रेशियो दिए गए हैं तो आप सिंपली ए बी सी इस तरह से लिख लीजिए। जैसे आपने ये लिख लिया, अब ए का बी के साथ में रेशियो है सेवन रेशियो नाइन, बी का सी के साथ में रेशियो है फाइव रेशियो सेवन और ए का सी के साथ में रेशियो आपसे पूछा है। तो देखिए ये दो रेशियो आपके पास में डिफरेंट है, इनको जो है सेम कर लीजिए। सेम करने के लिए आपको क्या करना है, ये पाँच और ये नौ, इनको आपस में उल्टा मल्टीप्लाई कर दीजिए। लेकिन इसको अगर पाँच से कर रहे हैं, इसको भी पाँच से करेंगे, इसको नौ से करें तो इसको भी नौ से करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा सात नाम तिरसठ, नौ पंजे पैंतालीस और सात पंजे पैंतीस, ठीक है। तो ये आपके पास में हो गया। तो ये आपने सोल्व कर लिया। अब ये आपको पूछा है ए रेशियो सी, तो ए कितना है आपके पास में, देखिए ए है पैंतीस और सी कितना है आपके पास में, देखिए तिरसठ। अगर ये आपस में कट रहे हैं तो आप इसे काट लीजिए, सात से कट रहे हैं, सात पंजे पैंतीस और सात नौ तिरसठ, तो पाँच अनुपात नौ इसका जो आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। होपफुली ये भी समझ आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला सवाल देखिए टाइम एंड वर्क से है। ए एक काम को छः दिनों में कर सकता है, यानी कि ए जो है छः दिनों में एक काम को कर सकता है, बी उस काम को नौ दिनों में कर सकता है, दोनों मिलकर उस काम को कितना दिनों में करेंगे।
जब आपको इस तरह का सवाल पूछा जाए, वैसे एक बहुत ही सिंपल सवाल है टाइम एंड वर्क का ये, तो आप इन दोनों का एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम इसका जो है छः का और नौ का। देखिए वैसे तो सिंपली आप डायरेक्टली इसका सोच कर निकाल सकते हैं, लेकिन एलसीएम निकालने का एक तरीका बताता हूँ। जितने भी नंबर्स हो कैसे भी हो, इसे छः और नौ का आप एलसीएम निकाल रहे हैं तो सबसे पहले आप देखिए कि दोनों संख्याएं एक साथ किसी अन्य नंबर से कट रही हैं क्या। मेरे को लग रहा है कि हाँ ये तीन से कट रही हैं, तीन के दोनों मल्टीपल हैं, तीन को साइड में रखिए तो ये कितना हो गया, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ। काटने के बाद में दो और तीन बचा। अब दो और तीन जो है आपके पास में क्या है, प्राइम नंबर है, यानी कि अब ये अभाज्य संख्या आपके पास में हो गई है। जब तक ये अभाज्य संख्या हो जाए तो आप सिर्फ सिंपली अभी इनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो इनके साथ में, यही इसका आपका एलसीएम होगा। ठीक है, तो तीन तिया नौ और नौ दूनी अठारह। अब देखिए ये छः तिया कितना हो जाएगा अठारह, नौ दूनी अठारह। तो ये देखिए ये तो आपके पास में क्या है, टाइम है, ये आपके पास में टोटल टाइम है, ठीक है, और ये आपके पास में एफिशिएंसी आएगा। ठीक है, efficiency of A three, efficiency of A B जो है टू आ जाएगा। ठीक है, इसको कार्य क्षमता बोलते हैं हिंदी के अंदर। ठीक है, अब आपको निकालना क्या है, तो उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे दोनों मिल करके। दोनों यानी कि एक दिन में एक ए तो कितना यूनिट करेगा तीन यूनिट, और बी कितना यूनिट करेगा पाँच, मतलब टोटल एक दिन में पाँच यूनिट काम होगा। टोटल काम कितना अठारह यूनिट, दिन कितने होंगे अठारह बटा पाँच। ठीक है, यानी कि तीन दिन तक तो वो पूरा काम कर लेंगे, यानी कि ये कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह। फिर उसके बाद में कितना यूनिट बचा आपके पास में, तीन यूनिट बचा है, तीन बटा पाँच। लेकिन ये पॉइंट में आंसर दिया गया है आपके पास में, तो यही इसका जो आंसर हो जाएगा तीन पॉइंट छः। तो होपफुली आपको ये भी समझ में आ गया होगा। तो ये three three by five days भी लिख सकते हैं अगर ये ऑप्शन में होता तो, नहीं तो अगर आप इसको सोल्व करेंगे तो ये तीन पॉइंट छः डेज इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फिर आप। ओके, अब अगला जो सवाल है आपके पास में देखिए कि किसी त्रिभुज की भुजाएं तीन अनुपात चार अनुपात छः के अनुपात में है तो त्रिभुज कैसा है। सबसे पहले तो आप एक रैंडम कोई भी त्रिभुज इस तरह से आकृति बना लीजिए समझने के लिए। अब आपने देखा कि इसकी जो साइज दी गई है साइड्स की वो three ratio four ratio six दी गई है, ये अनुपात में है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो अनुपात का मतलब है कि एग्जैक्ट नहीं है। ठीक है, वैसे एग्जैक्ट हो या अनुपात में हो, त्रिभुज तभी बनेगा जब इनका जो है अनुपात एक निश्चित अनुपात में हो। अब देखिए त्रिभुज कब बनता है, ये चीज़ आपको प्रॉपर्टी ध्यान रखनी है। अगर ये थ्योरी के अंदर एक सवाल पूछा जाता है आपसे कि कौन सी संख्याएं हैं जो त्रिभुज बना सकती हैं, जैसे मैं ऐसे ही लिख दूँ एक दो तीन, क्या ये त्रिभुज बनेगा या नहीं बनेगा, तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि कोई भी दो भुजाओं का ये जो योग है, दो भुजाओं का जो योग है, ठीक है, जो अगर दोनों भुजाओं को आप जोड़ रहे हैं तो वो ग्रेटर देन होना चाहिए किससे, तीसरी भुजा से। और अगर आप दोनों भुजाओं का डिफरेंस निकाल रहे हो यानी कि अंतर कर रहे हो तो वो लेस देन होना चाहिए तीसरी भुजा से। कोई भी दो भुजा उठा लीजिए, जैसे अगर ये तीन चार और छः है, अगर इसे त्रिभुज बनेगा या नहीं है मैं कंफर्म करना चाहूँ तो कैसे करूँगा, कोई भी दो भुजा ले लीजिए, जैसे छः और तीन नौ हो जाएगा, इनका योग दूसरे से ज़्यादा है, और छः माइनस तीन, छः माइनस तीन कितना आएगा तीन, और इनका जो है अंतर दो तीसरी भुजा से कम है। जैसे मैं इसको लेता हूँ छः और चार दस, योग तीन से ज़्यादा है, छः माइनस चार दो, डिफरेंस भी तीन से ज़्यादा है।
ठीक है। तो अब आपको देखिए यहाँ पे क्या करना होगा कि अगर ये डिफरेंस जो है आपके पास में ये इस तीसरी भुजा से कम आता तब तो ये क्या होता आपके पास में एक्यूट एंगल ट्रायंगल, ठीक है। लेकिन अगर ये इससे ज़्यादा आ रहा है तब ये ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल होगा, और अगर ये समान आ रहा है तब ये आपके पास में राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा। वैसे आप इसको सिंपली इस तरह से भी कर सकते हैं, जैसे आप सोचिए कि कोई भी एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है, सबसे बेसिक ट्रिपलेट होता है तीन चार पाँच, तीन चार पाँच। जब यहाँ पे आपके पास में ये तीन होता है, ये चार होता है, आपको पता है हाइपोटेनियस सबसे बड़ी भुजा होती है कवि के, ठीक है, कारण। तो यहाँ पे तीन चार पाँच हो गया। अगर इस भुजा को मैं और बढ़ाना चाहूँ तो मैं कब बढ़ा सकता हूँ इस भुजा को? ये भुजा तभी बढ़ेगी जब ये भुजा इस साइड में बढ़ेगी और ये भुजा इस साइड में, मतलब ये त्रिभुज इस तरह से बनेगा, ठीक है। अगर इसकी साइज छः है और इसकी साइज तीन है, इसकी साइज चार है, तो ये एंगल नाइन्टी से ऊपर बनेगा। नाइन्टी से ऊपर बनते ही ये ऑब्ट्यूज एंगल हो जाएगा, अधिक कोण त्रिभुज हो जाएगा, ठीक है। ये आपका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल आप देखें यहाँ पे आपके पास में कि डेढ़ सौ रुपये ब्याज प्राप्त करने के लिए कितने रुपए को छः महीने के लिए चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर पर साधारण ब्याज पर देना चाहिए। सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है आपके लिए, ठीक है। अब रुपीज़ कितने हैं, वन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है। इतना मुझे इंटरेस्ट चाहिए, ये इंटरेस्ट है। और जो छः महीने के लिए चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, देखिए मुझे प्रिंसिपल जो है ये ज्ञात करना है, ठीक है। रेट मुझे जो है दिया गया है जो आपके पास में कितना चार परसेंट पर एनुअल रेट है ये, ठीक है। और टाइम जो मुझे दिया गया है हाफ ईयर, आप इसको छः महीने को ऐसा लिख सकते हैं। अब जब रेट ईयरली हो तो टाइम भी आप ईयर में ही लिखेंगे। देखिए पी आर टी अपॉन हंड्रेड होता है, प्रिंसिपल मुझे ज्ञात करना है, रेट कितना है चार परसेंट है, टाइम कितना है वन बाई टू है, और अपॉन हंड्रेड करेंगे तो ये नीचे हंड्रेड हो जाएगा, और ये नीचे इससे दो से दो कट जाएगा दो, और ये इससे कटने के बाद में ये कितना हो जाएगा, ये पिचहत्तर हो जाएगा। और प्रिंसिपल को ये सेवेंटी फाइव से को हंड्रेड से गुणा करूँगा तो प्रिंसिपल कितना आ जाएगा पिचहत्तर सौ, तो मतलब इसका प्रिंसिपल कितना है सेवेंटी फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट आपके पास में है कि कर्क रेखा गुजरती है। अब जीके के सवाल आ रहे हैं। कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है? मध्य प्रदेश से गुजरती है, बिल्कुल गुजरती है, त्रिपुरा से भी गुजरती है, मिजोरम से भी गुजरती है। आपको पता है कि ये आठ राज्यों से गुजरती है, ठीक है। इधर राजस्थान से स्टार्ट होती है और उधर जो है आपके पास में मिजोरम तक जाती है, ठीक है। तो आठ राज्य कौन से हैं आपको पता हो तो सबसे पहले है गुजरात है, फिर उसके बाद में राजस्थान है, फिर उसके बाद में मध्य प्रदेश है, फिर उसके बाद में छत्तीसगढ़ है, फिर उसके बाद में झारखंड है, फिर उसके बाद में है पश्चिमी बंगाल हो जाएगा, और फिर मिजोरम है, फिर त्रिपुरा है, ठीक है। और अगर आपको ये पूछा जाए कि कौन सा राज्य से नहीं गुजरे, देखिए उधर नागालैंड भी है आपके पास में, एक मणिपुर भी है, इनमें कन्फ्यूजन होता है तो आप इसको याद रख सकते हैं, जैसे नाग और मणि, ठीक है, यानी कि नाग मणि से वो नहीं गुजरती है, बाकी राज्यों से गुजरती है। तो ये सवाल कई बार पूछा जाता है, तीन ऑप्शन देगा जिसमें नागालैंड भी होगा, मणिपुर भी होगा, और एक राज्य कोई और दे देगा, और उसके साथ में जैसे एक राज्य ऐसा देगा जिससे गुजरती है, तो वो पूछा जाएगा, तो उसका आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट, कितने भारतीय राज्यों से होकर कर्क रेखा गुजरती है, तो ये भी मैंने आपको बताया आठ राज्यों से, ठीक है। तो ज्योग्राफी के सवाल थे, आपको होपफुली याद रहेंगे। और अब नेक्स्ट देखते हैं।
अगला सवाल देखिए कि मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहाँ से मिले थे वह स्थान कौन सा है? तो ये आपको ध्यान रखना है, इसका जो आंसर है आदमगढ़। ठीक है, जहाँ पे मध्य पाषाण काल की यानी कि एंशियंट हिस्ट्री की ये क्वेश्चन है, इसमें पशुपालन, ठीक है, पशुपालन के अवशेष जहाँ से मिले थे, यानी कि जहाँ पे पशुओं को पाला जाता था, ठीक है, तो वो आंसर जो है कहाँ पे उसे अवशेष मिले। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे भैंस बंधी हुई मिलेगी, लेकिन उसके कुछ अवशेष मिले हैं जिस जीवाश्म से हमें पता चला है कि यहाँ पे ऐसा कुछ हुआ होगा, तो वो स्थान कौन सा था? आदमगढ़। ठीक है, निम्नलिखित में से किस स्थान से हड्डियों के उपकरण प्राप्त हुए हैं? तो ये जो आपके पास में है ये इसका आंसर हो जाएगा मेहदरा। जैसे इसी प्रकार से कालीबंगा से चूड़ियों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो ये इसी का प्रमाण है, उसमें जुते हुए खेत भी प्राप्त हुए हैं। तो ये इस तरह के अवशेष हैं कि वहाँ पे उनकी सभ्यता कैसे रही होगी, तो ये सभ्यता का पता करने के कुछ उदाहरण है आपके पास में। तो इसमें जैसे ये पूछा गया कि हड्डियों के उपकरण जो है कहाँ से मिले, ये स्थान का नाम पूछा है, तो मेहदा नाम से पूछा गया, जगह का स्थान का नाम है ये। नेक्स्ट आपके पास में देखिए भारतीय संविधान सभा की, ये समा नहीं है सभा है, ठीक है, इसको थोड़ा सा ध्यान रखें। सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले जो है संविधान सभा सीनियरिटी के हिसाब से उनको जब तक उनका कोई अध्यक्ष नहीं बना था तब तक सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। ठीक है, ये सिर्फ तीन दिन के लिए हुआ था, फिर उसके बाद में परमानेंट जो है भीमराव अंबेडकर को बना दिया गया था। ठीक है, तो अगर सिर्फ आपको संविधान सभा का अधिवेशन का जो है अध्यक्षता किसने की ये आपसे पूछे, अधिवेशन की, ये तो उद्घाटन अधिवेशन है, लेकिन संविधान सभा के अध्यक्ष तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो जाएगा, लेकिन सिर्फ आपको उद्घाटन के लिए पूछा जाए या सबसे पहले पूछा जाए तो ये आपका आंसर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा। उसके बाद देखिए पेनिसिलिन की खोज किसने की, तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपके पास में फ्लेमिंग। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके अलावा देखिए मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है, तो यहाँ पे ये सवाल भी बहुत बार पूछा जाता है। ये हॉर्टिकल्चर से भी पूछा जा सकता है। हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है? बागवानी होता है। सेरीकल्चर आपसे पूछा जाता है रेशम कीट का पालन के लिए। एवीकल्चर आपसे पूछा जा सकता है, एपीकल्चर आपसे पूछा जा सकता है। तो एपीकल्चर और एवीकल्चर में से आपका कंफ्यूजन भी होता है, इनमें एक आंसर है। तो देखिए एपी एपीकल्चर जो है आपके पास में, ये तो आपके पास में मधुमक्खी के लिए है, ठीक है, और एवीकल्चर जो है आपके पास में ये पक्षियों से रिलेटेड है। ठीक है, ये चीज़ थोड़ा सा आपके कंफ्यूज करता होगा तो ये ध्यान रखिएगा। एपी, अब ऐसे आप ध्यान रख सकते हैं जैसे मधुमक्खी पी पी की आवाज़ निकालती है, तो ये आपके पास में एपी कल्चर जो है आपके पास में क्या हो जाएगा, मधुमक्खी पालन कहलाएगा। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। और आज के तीस क्वेश्चन जो हमारे raga सेट के थे वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो होपफुली आपका स्कोर अच्छा रहा होगा और आपके सारे सवालों के जवाब भी डिटेल के साथ में मिल गए होंगे। तो वीडियो को आप सभी लोग लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर भी ज़रूर लिखें और वीडियो कैसा लगा ये भी आप बता सकते हैं, क्या इंप्रूवमेंट करना चाहिए ये भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। ठीक है, वो चैनल के नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.